हेलो, राधे राधे आप सभी को। और कान्हा की कृपा से आप लोग बहुत अच्छे होंगे और लड्डू गोपाल की सेवा घर में करते होंगे। अगर आ, आज जो टॉपिक लेकर आई हूँ मैं मतलब वो एकदम सत्य घटना है, सत्य घटना पर आधारित है एकदम। तो चलती हैं, शुरू करते हैं। और ये हमारे रहे लाला, पीछे हमारी तुलसी मैया। तो अगर आपको भगवान पर विश्वास है ना तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको हरा नहीं सकती है। दुनिया की कोई भी ताकत हरा नहीं सकती है अगर आपको भगवान पर विश्वास है। तो इसलिए भगवान पे विश्वास ज़रूर करना चाहिए। और नहीं है अगर घर में लड्डू गोपाल तो जो लड्डू गोपाल के कैलेंडर या फ़ोटो जो भी होते हैं घर पे, उन पर तो विश्वास करें। और क्योंकि ये बातें मैं ऐसे ही नहीं कह रही हूँ, ये एक आ, सत्य घटना है। और मैंने अपने आप में भी अनुभव किया है लड्डू गोपाल जब होते हैं घर में, जब पास में होते हैं तो हम लोगों ने भी, हमारे मायके वालों ने भी और हमारे सिस्टर के जो ससुराल वाले हैं वो भी, मतलब सब लोगों ने ये चीज़ें फेस की है कि हाँ, जब लड्डू गोपाल भगवान साथ में होते हैं तो हर चीज़, मतलब कोई चीज़ ये नहीं कि वो चीज़ हो ना हो जाती है वो चीज़। ये चलिए शुरू करते हैं, वरना फिर बहुत लंबी वीडियो हो जाती है। एक राजा थे, वो लड्डू गोपाल को बहुत मानते थे, बहुत मानते थे, लेकिन उनके घर में लड्डू गोपाल की सेवा नहीं थी, पर वो लड्डू गोपाल को बहुत ही ज़्यादा मानते थे, बहुत भक्ति करते थे, भक्ति में तो डूबे रहते थे। तो राजा से राजा कहीं बाहर गए तो राजा से एक व्यक्ति ने कहा कि तुम अपने घर, तुम भक्ति में डूबे रहते हो, लड्डू गोपाल का नाम लेते रहते हो, तो उनकी पूजा क्यों नहीं करते, उनकी सेवा क्यों नहीं करते, तुम अपने घर लड्डू गोपाल ले जाओ और उनकी पूजा पूजा करना। तो राजा ने कुछ सोचा और राजा ने राजा लड्डू गोपाल को लेकर अपने घर आ गए। पूजा करता, भोग लगाते, स्नान कराते, शयन कराते, घुमाते, एकदम बच्चे की तरह रखने लगे, बच्चे की तरह रखने लगे। ये सब बातें उनकी रानी को नहीं अच्छी लगी, क्योंकि जब राजा ये पूजा मतलब सब चीज़ लड्डू गोपाल घर ले आए, उनकी सेवा इधर उधर टहलाना, अब एक बच्चे बच्चा है तो बच्चे का ख्याल तो रखना पड़ेगा ना, तो वो सब रा, रानी को नहीं अच्छी लगती थी, रानी को नहीं अच्छा लगता था। एक दिन राजा को कोई काम आ गया, तो राजा सोचते हैं कि मैं काम निपटा कर आ जाऊंगा जल्दी ही, और रानी से कह के जाते हैं कि तुम लड्डू गोपाल की सेवा करना, ठीक है। तो रानी ने हाँ कर दी।
भाई रानी राजाओं के पास धन तो होता ही है तो रानी थोड़ा घमंडी टाइप की थी। तो रानी कभी सेवा करती, कभी नहीं करती। किसी टाइम खाना भोजन देती, किसी टाइम नहीं देती। किसी टाइम पानी पिलाती, किसी टाइम नहीं पिलाती। तो ये सब चलता रहा। काफ़ी दिनों तो चलता रहा जब तक राजा घर नहीं आए। फिर क्या हुआ, रानी को लड्डू गोपाल बोझ लगने लगे। तो उन्होंने मन में विचार किया कि मैं नहीं रखूँगी अब इनको। तो उन्होंने क्या किया, अपने बगीचे में ही एक पेड़ के नीचे गड्ढा बहुत गहरा खोद कर उनमें ज़मीन में दबा दिया दबा दिया। फिर कुछ दो तीन दिन कह लो या कुछ दिन के बाद राजा घर आए। राजा जब घर आए, अब फ़ोन तो उस ज़माने में था नहीं कि राजा खबर ले लेते अपने लड्डू गोपाल की। तो जब राजा घर आए तो उन्होंने अपने रानी से पूछा कि लड्डू गोपाल कहाँ हैं? तो रानी ने बताया, मुझसे नाराज़ लड्डू गोपाल नाराज़ हो गए तो वो कहीं चले गए। तो राजा ने कहा, ठीक है। तो राजा को फिर दो तीन दिन में फिर जाना पड़ा बाहर काम के सिलसिले में। तो राजा फिर निकल गए काम के लिए। तो एक दिन माली आता है। माली का काम क्या था कि गार्डन की सारी सफ़ाई करना था। तो माली ने उस पेड़ के नीचे मतलब सारी सफ़ाई करके उस पेड़ के नीचे एक गड्ढा खोद रहा था, पता नहीं क्यों। वो गड्ढा खोदा, बहुत उतना ही गहरा खोदा तो उसको उसमें लड्डू गोपाल मिले, एकदम मिट्टी में एकदम सने हुए मिले। तो वो उठा कर ले आया। माल, रानी से कहता है, रानी जी आ, ये देखिए लड्डू गोपाल मिले बगीचे से। तो रानी कहती, जाओ ले जाओ यहाँ से, हम नहीं रखेंगे उनको। तो माली भी माली आ, माली भी तो माली ने क्या किया, अपने घर लेकर चले गए लड्डू गोपाल को। अब माली के वहाँ वो माली था तो बहुत गरीब आदमी था, तो उसके पास कुछ था तो नहीं, तो लेकिन वो अपने लड्डू गोपाल को ले गया। उसके कोई संतान नहीं थी तो अपनी अपनी आ, अपनी वाइफ को देता है, मतलब अपनी घरवाली को देता है लड्डू गोपाल। कहता है ये लो, हमारे कोई बच्चे नहीं हैं, अब हम इन्हीं बच्चे बच्चे को मानकर सेवा इनकी करेंगे। तो उनकी पत्नी ने बहुत हँसी खुशी लड्डू गोपाल को संतान के रूप में रख लिया और अच्छे से उनकी सेवा करने लगी। अब माली आ, माली के यहाँ पूजा तो हो रही थी, लेकिन अब काम से भी निकाल दिया रानी ने, तो अब खाने के लिए कुछ नहीं था। एक काम था वो भी छूट गया, तो अब खाने के लिए माली के वहाँ कुछ नहीं था। तो लड्डू गोपाल को क्या भोग लगाया जाए? तो माली क्या किया करता था, अपने जो उसका बाहर का आँगन वांगन थोड़ा बहुत था उसमें फूल लगाया करता था। फूल लगा देता तो एक दिन अचानक एक व्यक्ति आता है उनके घर, कहता है भैया ये ये फूल आपने लगाए हैं अपने घर में, अपने उसमें आँगन में? तो माली ने कहा हाँ ये फूल मैंने लगाए हैं। तो उस लड़के ने कहा कि इस, जानते हो इसकी कीमत क्या है इन फूलों की, इन बीज की? तो वो कहता, नहीं, ये फूल हम, हमको पता ही नहीं ये कौन से फूल हैं, कैसे फूल हैं। तो वो वो लड़के ने कहा कि आज तुम जाना इन फूलों को लेकर, बाज़ार बेचने जाना। तो वो माली ने वैसा ही किया, वो फूल तोड़ कर ले गया। बाज़ार में इतने अच्छे दामों से बिके, इतने अच्छे दामों से बिके। फिर वो माली क्या किया, उस फूल के बीज निकाल लेता, उनको सुखाकर अपने खेतों में बोने लगा बोने लगा। अब तो अब वो राजा हो गया, एक जो माली था अब वो राजा हो गया। तो लड्डू गोपाल के, लड्डू गोपाल की बहुत सेवा करने लगा, बहुत पूजा पाठ करने लगा फिर माली भी। तो अब माली के घर में कुछ एकदम सुखपूर्वक दिन बीतने लगे, खुशी खुशी वाले दिन, किसी प्रकार की कोई तंगी नहीं थी। तो उनके घर एक दिन भिखारन आती है, माली के घर एक भिखारन आती है, तो फ, मतलब हाथ फैलाकर मांगती है। तो माली देखता है, अरे ये तो मेरी मालकिन है, तो वो, वो रानी है मेरी। तो जाता है दौड़ के कहता है, मेरी, आप तो मेरी रानी है जो मुझे काम दे दी थी। तो रानी तो पहचान नहीं पाई, कौन हो तुम, रानी कहने लगी। तो राजा ने, वो माली ने बताया कि मैं वही हूँ जो लड्डू गोपाल की मूर्ति आपको दे रहे थे, आपने लिया नहीं था और हमको घर से निकाल दिया था, काम से भी निकाल दिया था। तो वो इतना रोई, इतना रोई, वो जो रानी थी इतना रोई माली के आगे, तब फिर उनके बच्चों ने भी उनको घर से निकाल दिया था और उनके जो राजा थे वो बैकुंठ को चले गए थे, मतलब उनको छोड़ के, और उनके बच्चों ने भी निकाल दिया था, क्योंकि वो सच ही नहीं बता रही थी कि आखिर लड्डू गोपाल की वो मूर्ति कहाँ गई, लड्डू गोपाल कहाँ गए, इसलिए तो माली के साथ फिर वो रहने लगी जो रानी थी। इसीलिए दोस्तों भगवान से कभी भी रिश्ता मत तोड़िएगा। अगर थोड़ा बहुत विश्वास डगमगा गया है तो उसको मजबूत बनाए रखिएगा, क्योंकि हमारे लड्डू गोपाल कभी भी किसी को निराश नहीं करते हैं। राधे राधे आप सभी को, जय श्री कृष्णा।